मैं मेरे देश वाच्यों का इसलिए भी अभीरंदन करता हूँ कि मेरे देश वाच्यों में एक नीर शीर विवेक का सामर्त है समझ्याओं की जणों को समझने का सामर्त है और इसलिए 2014 में मेरे देश वाच्यों ने 30 साल के अनुभाव के बाद तैक किया कि देश को आगे ले जाना है तो स्थीर सरकार चाहिए मजबूत सरकार चाहिए पूर्ण बहमत वाली सरकार चाहिए और देश वाच्यों ने एक मजबूत और स्थीर सरकार बनाई और तीन दसकों के जो अनिस्टिता का कालखन था जो राजनितिक मजबूरियों से देश जकड़ा हुआ था उसे मुक्ति बली है मेरे प्यारे परिवार जुनों देश के पास आज एक ऐसी सरकार है कुछ सर्वजन हिताए सर्वजन सुखाए देश के संतुलित विकास के लिए समय का पल पल और जनता की पाई पाई जनता की भाई के लिए लगा रही है और मेरी सरकार मेरे देश वासियों का बान एक बात से जुड़ा हुआ है हमारे हर दिन है हमारे हर दिशा उसका एकी मांदन है नेशन फास्ट राष्ट प्रधाम और राष्ट प्रधाम यही दुर्गहामी परणाम सकारात्मक्त परणाम पैदा करने वाला है देश में बड़े स्तर पर काम हो रहा है और लेकिन मैं कहना चाहूंगा 2014 में आपने एक मजबूत सरकार बढ़ाई और मैं कहता हूँ 2014 में और 2019 में आपने एक सरकार फार्म की तो मोधी में रिफोर्म करने की हिंबत आई अपने ऐसी सरकार फॉर्म की जबत आई और जब मोदी ने एक के बाद एक रिफॉर्म किए मेरे बुरेकरसी के लोग मेरे लाखो हाथ पैर जो हिंदुस्तान के कौने कौने में सरकार के हिस्से के रूपे काम कर रहे उन्होंने विरोकरसी ने ट्रांस्फॉर्म करने के लिए परफॉर्म करने जिम्मावारी बक्खुभी निभाई और उन्होंने परफॉर्म करके दिखाया और जनता जनारदन जुल गई तो वो ट्रांस्फॉर्म होता भी नजर आ रहा है और इसलिए रिफॉर्म परफॉर्म ट्रांस्फॉर्म ये कालखन अब भारत के भविश्च को और हमारी सोच टेश की उस ताकतों को बढ़ावा देने पर है जो आने वाले एक हजार साल की नीव को मजबूत करने वाले कि दुनिया को युवा शक्ति की जरुत है। युवा शकील की जरुत है हमने अलग स्कील मिलिस्टरि बनाई भारत की आवश्यक्ताओं को तो पूर सरकार के मन मस्तिष को बड़े अच्छे धंग से आप समझ पाएंगे हमने जल्षक्ति मंत्राले बनाया इस जल्षक्ति मंत्राले हमारा हमारे देश के एक एक देश वाजू को पीने का शुद्ध पानी पहुँचे परियावन की रक्षा के लिए पानी के प्रती संबेदन सिल व्यवस्ताई विच्छित हो उस पर हम बल्द रहे हैं हमारे देश में कोरोना के बाद दुनिया देख रही है होलिस्टिक हेल्थ कैर यह समय की मांग ह हमने अलग आयूस मंतराले बनाया और योग और आयूस आज दुनिया में अपना परच्छम लहरा रहे हैं हमने दुनिया को हमारे हमीं के कर्ण विश्व का हमारे प्रती धान गया है अगर हम हमारे इस सामर्थ को नकार देंगे तो फिर दुनिया कैसे चुतार करेगी लेकि हमारे कोटी-कोटी मच्वारे भाई भैएं उनका कल्यान भी हमारे दिलों में और इसलिए हमने अलग से मत्षपालन को ले करके पश्वुपालन को ले करके तेरी को ले करके अलग मंत्रा नहीं की रतनागी ताकि समाज के जिस्वर्ग के लोग पीछे रह गए उनकों साथ हैं देश में सरकारी अर्थ व्यवस्ता के हिस्से होते हैं लेकिन समाज की अर्थ व्यवस्ता का एक बड़ा हिस्सा है कॉपरेटिव मुमें उसको बल्द देने के लिए उसको आधी निक्ला लाने के लिए और देश के कौने कौने में लोग तांतर की सबसे बड़ी काई को मजब बिखा रहा है ताकि गरीब से गरीब की वहां सुनवाई हो उसकी आवश्यक्ताओं की पूर्ति हो और वो भी रास्ट की विकास की योगदान में एक छोटी काय का हिस्सा बन करके उसमें वो योगदान दे रखें हम ले सहकार से सम्रदिक का रास्त अपनाए है मेरे प्यारे परिवार जुनों जब हम दो चवुदा में आये थे तो हम वैश्विक अर्थे बवस्ता में दस्वे नंबर पर और और आज एक सो चालिस करीड करोर देश वाच्चों का पुरसार्थ रंग लाया है कि हम स्विश्व की अर्थे बवस्ता में पांचवे नंबर पर पहुंच चुके हैं और यह ऐसे ही नहीं हुआ है जट ब्रस्ताचार का राक्षस देश को दबोचे हुए थे लाखो करोड के गोटाले अर्थ व्यवस्ता को डावा डोल कर रहे थे गवर्नांस फ्राइदी फाइल में देश की पहचान होने लगी थी लिकेजिस को हमने बंद किया मजबूरत आर्थ व्यवस्ता बनाई हमने गरीब कल्यां के लिए जादा से जादा धन खर्चने का प्रयास किया और आज मैं देश वास्यों को बताना चाहता हूं कि जब कि देश आर्थिक्रुप से सम्रिद्ध होता है तो से तीजोरी नहीं बढ़ती है कि देश का सामर्थ बढ़ता है कि देश वास्यों का सामर्थ बढ़ता है